Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में देखिए हम लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। सिंपल सा चार कोन पीस की हेल्प से मैंने इसे बनाया है। मैंने चार चार कोन पीस बनाया है और उसी की हेल्प से इसे बना दिया है। और ये सभी kanhaji जो लोग आप आप लोग देखते हैं जिन लोगों को, ये सभी लोग सेल होने के लिए आए हैं। मैं इनकी सेवा पूजा नहीं करती, इसीलिए मैं इन्हें वुडन के ऊपर बैठा देती हूँ। मैं दिन भर में कई सारी वीडियो अपलोड करती हूँ। अगर अपने कान्हा को ऐसे दिन भर ड्रेस पहनाती रही तब तो हो चुका, फिर ऐसे पूजा करने का कोई मतलब भी नहीं होता है कि अपने स्वार्थ के लिए इंसान दिन भर। अब मैं उनका, मैं उनके लिए उनकी वीडियो जब अपलोड करनी होती है मुझे, तो मैं एक साथ चार पांच ड्रेस बना के रखी रहती हूँ और उसके बाद जब धूप निकलती है तो एक ही दिन उनकी सारी ड्रेसेस निकालती हूँ और एक ही दिन में पहना के सब कर लेती हूँ। और वो भी जब धूप रहती है, अगर ठंड रहती है तो मैं बिल्कुल उनकी ड्रेस नहीं चेंज करती। कितनी बार तो मैंने डायरेक्ट मंदिर से, जब वो सुबह में नहा के अपनी ड्रेस चेंज करते हैं, कितनी बार मैंने डायरेक्ट मंदिर से वीडियो में लिया हुआ है उन्हें, जिसे मुझे अपने काम के लिए उनको ऐसे ना करना पड़े कि मैं उन्हें पहना के दिखा रही हूँ और फिर उन्हें प्रॉब्लम हो रही है। मैं बहुत ध्यान देती हूँ इन सब चीज़ का। और ये सभी kanhaji लोग सेल होने के लिए आते हैं, इसीलिए मैं ऐसे वुडन के ऊपर बिठा देती हूँ, नहीं तो आप लोग की कभी कंप्लेन नहीं आती। अगर मेरे कान्हा, मैं जिनकी पूजा करती हूँ उन्हें मुझे लेके आना होता। ये देखें इस तरह से मैंने पहना दिया। आज मैंने बहुत सारी बात भी कर ली आप लोगों से। काफ़ी सारे लोग को ऐसी चिट चैट पसंद आती है। ये देखिए यहाँ पे चाहें तो आप कुछ भी छोटा मोटा लगा सकते हैं, मैंने कुछ नहीं लगाया, एकदम सिंपल इसे रखा है। और ये है इसके साथ मैचिंग की कैप। दो नंबर के कान्हा को पहनाया है, मेजरमेंट चार्ट दिया है आपको सभी साइज के लिए, बट आप इसे एक नंबर को भी पहना सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है kanhaji के। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये नौ नंबर में सिलाई ली हुई है और इसके साथ मैंने सबसे पहले ये ग्रीन कलर में ऊन लिया है। चार कलर के ऊन से मैं बनाने वाली हूँ। डबल इसलिए करके यूज़ करती हूँ क्योंकि देखिए ये बहुत पतला होता है ऊन, कढ़ाई करने के लिए आता है, इसमें बिल्कुल भी रेसे नहीं आते हैं, मैं इसलिए इसे यूज़ करती हूँ। इस तरह से सिलाई को रखना है उनके ऊपर और यहाँ से हम ऐसे करके फंदा डालेंगे। ये हमने एक फंदा डाल दिया, ये हमने दो फंदा डाला, ये हमारा तीसरा फंदा, ये देखिए चौथा फंदा, ये हमने पांचवा फंदा डाल दिया, ये छः फंदा, ये देखें सात। इस तरह से हम यहाँ टोटल सोलह फंदे डालेंगे। चलिए डाल लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे टोटल सोलह फंदे डाल दिए हैं। अब हम यहाँ पे इस तरह से ऐसे बुनेंगे। ये देखें ये इस तरह से करके हमें बुनना है, उल्टा उल्टा बुनेंगे। इसे हमें दोनों साइड से उल्टा उल्टा ही बुनना है। बहुत ईजी है गाइस, बहुत ही। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, इजीली आप इसे बना लेंगे।
ये देखें, ये इस तरह से हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। हमें अपना चारकोन पीस रेडी करना है और यहाँ पे आप चारों कलर एक भी ले सकते हैं और चारों अपना चार कलर भी ले सकते हैं। मैंने इस ठंड में आई थिंक मल्टी कलर में ड्रेसेस ज़्यादा नहीं डाली हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे से चार कलर ले लिए हैं। अच्छी लगती है। कुछ लोग तो होली पे भी कान्हा को शाम में Woolen dress ही पहनाते हैं, तो वो बना सकते हैं ऐसे मल्टी कलर की ड्रेस होली पे। ये देखिए, इस तरह से हमने एक सिलाई उल्टी उल्टी बुन दी। अब इसी तरह से इधर वाली सिलाई भी बुनूँगी। कुछ लोग अपना पहला फंदा उतार लेते हैं, बट मैं जैसे बुनती हूँ वैसे ही मैं आपको सिखाती भी हूँ। ये देखिए, इस तरह से ऐसे उल्टा उल्टा बुनना है। इसी तरह से हम इसे उल्टा उल्टा बुन के बड़ा करेंगे। तो चलिए बुनती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए, इसे हमने इतना बुन दिया है। यहाँ पे अभी मैं चलिए गिन के दिखा देती हूँ कि कितना बुनना है। चलिए दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये पहला वाला तो हमने फंदा डाला था, उसके बाद देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह धारियाँ हमारी आई हैं और ये बारहवीं धारी आ जाएगी जब हम इसे घटाएंगे। तो ये देखिए, ये इस तरह से दो फंदे को हमने एक साथ लेके बुन दिया। अब इस फंदे को भी इसी सिलाई में लेंगे और फिर वही दो फंदे को एक साथ बुन देंगे। फिर वही चीज़ करनी है, इस फंदे को भी इसी सिलाई में लेके ऐसे करके हमें घटा देना है। इसी तरह हम यहाँ पे इन सभी फंदों को घटाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे इसे पूरा घटा के आपको दिखा देती हूँ। वैसे भी हमारी ये वीडियो बहुत बड़ी नहीं होगी तो स्किप नहीं करूँगी ज़्यादा, जो इम्पोर्टेंट है वो आपको दिखा देती हूँ। ये देखें, इस तरह से ऐसे करके यहाँ पे सभी फंदों को हमें घटा देना होता है और लास्ट में हमारा एक फंदा बचेगा तो हम उससे अपनी नॉट बना लेंगे। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इस तरह की ड्रेस मैंने आपको क्रॉस या हुक से बताई थी, तो आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि दीदी सिलाई से बताइए, तो मैंने आपको आज सिलाई की हेल्प से भी बता दिया। ये देखें, इस तरह से हमने बुन दिया है। अब लास्ट में एक फंदा बचा है, इसे थोड़ा सा लंबा करेंगे और लंबा करने के बाद यहाँ से हम इसे कट कर देंगे। थोड़ा सा लंबा रख के हम इसे कट कर देते हैं। ये हमने कट कर लिया। अब चलिए सभी साइज में मेजरमेंट बताती हूँ। सेम तरीके से हमें चार पीस बनाने होते हैं, तो मैंने यहाँ पे बना लिया है। देखिए तीन पीस है ये और एक चार, टोटल चार पीस बन के। चलिए सभी साइज के लिए मेजरमेंट बताती हूँ। अब देखिए यहाँ पे मैंने इसे दो नंबर के लिए बुना है। दो नंबर के लिए मैंने सोलह फंदे डाले और सोलह फंदे के अंदर चौबीस सिलाइयाँ बुनी है, तो हमारी बारह धारियाँ आई हैं। जब हम दो सिलाई बुनते हैं तो हमारी एक धारी आती है। चौबीसवीं सिलाई में हमने इसे घटा दिया है। तो यहाँ पे जितने भी मैंने लिखे हुए हैं सबकी लास्ट वाली सिलाई में आप यहाँ पे देखिए, जैसे पचास मैंने लिखा है आठ नंबर के लिए, तो आप उनचास सिलाई बुनिए और पचासवीं सिलाई में घटा दीजिए। उनचास मीन्स फोर्टी नाइन सिलाई आप बुनिए और फिफ्टी में घटा दीजिए। तो देखिए जीरो साइज में आपको दस फंदे डालने हैं और सोलह सिलाइयाँ बुनिए, सोलहवीं में आपका घट जाएगा। एक नंबर में चौदह फंदे डाल के इक्कीस इक्कीस सिलाइयाँ रहेंगी आपकी, बीस सिलाइयाँ बुन लेनी है और इक्कीसवीं में घट जाएगा। तीन नंबर में आपको सोलह फंदे डाल के चौबीस सिलाइयाँ रखनी है तीन नहीं, दो नंबर में आपको सोलह फंदे डाल के चौबीस सिलाइयाँ रखनी है, जैसा कि हमने यहाँ पे रखा है। तीन नंबर में हमने अट्ठारह फंदे डाल के सत्ताईस सिलाइयाँ रखनी है। चार नंबर में बीस फंदे डाल के तीस सिलाइयाँ रखनी है। पाँच नंबर में चौबीस सॉरी, बाईस फंदे डाल के चौंतीस सिलाइयाँ रखनी है। छः नंबर में चौबीस फंदे डाल के अड़तीस सिलाइयाँ रखनी है। सात नंबर में अट्ठाईस फंदे डाल के चौवालीस सिलाइयाँ रखनी है। आठ नंबर में बत्तीस फंदे डाल के पचास सिलाइयाँ रखनी है। नौ नंबर में छत्तीस फंदे डाल के छप्पन सिलाइयाँ रखनी है। दस नंबर में चालीस फंदे डाल के बासठ सिलाइयाँ रखनी है। तो ये तो हमारा नीचे का घेर का हो गया। अब चले हम चोली देख लेते हैं कि हम चोली कैसे बनाएंगे। अब देखिए चोली के लिए मैंने यहाँ पे बीस फंदे डाल दिए हैं। पहली सिलाई हमने उल्टी उल्टी बुन देनी है। ये देखिए इस तरह से ऐसे करके हम उल्टा उल्टा बुनेंगे, ये ऐसे करके। एकदम सिंपल और आसान तरीका है गाइस, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, बहुत आसानी से आप इसे बना लेंगे। ये इस तरह से हमें पहली सिलाई अपनी उल्टी उल्टी बुननी है। चलिए वाली सिलाई उल्टी उल्टी बुनती हूँ क्योंकि अगली सिलाई में अपना कलर लगाएंगे तो देखेंगे कि हम कैसे लगाएंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे एक सिलाई उल्टी उल्टी बुन दी है। अब अगली सिलाई से हम अपना दूसरा कलर लगाएंगे, तो मैं यहाँ पे ये येलो कलर लगा लेती हूँ। एकदम सिंपल और आसान है गाइस कलर लगाना, कोई दिक्कत नहीं होती। मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ। सबसे पहले तो हम ये वाला कट कर देंगे, ये हमने हटा दिया कट करके। अब यहाँ पे हम अपना येलो कलर लगाएंगे, एक एक धारी बुन लेंगे। ये देखें ये इस तरह से ये हमने लगाया, लगाने के बाद बुन दिया और इसे गिरा दिया। अब गिराने के बाद देखिए अगले वाले में हम ऐसे ये डबल ही डाल देंगे, एक ही फंदा माना जाएगा। डबल इसलिए डाल रही हूँ जिससे हमारा जो ऊन है वो अच्छे से यहाँ पे सेट हो जाए। अब ये जो ग्रीन वाला और येलो दोनों छोटा छोटा है, इसे हम इस तरह से यहाँ पे पकड़ेंगे और येलो वाले से इस तरह से बुन देंगे। फिर देखें ऐसे हमने किया, यहाँ पे इसे हम ऐसे फंसा लेंगे और फंसाने के बाद फिर हम इसे बुन देंगे। फिर वही चीज़ करना है, यहाँ पे इस तरह से हमने बुन दिया। फिर देखें इस तरह से ऐसे हम ऐसे करेंगे और बुन लेंगे। बहुत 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 इजी है। ये देखिए ये ऐसे करके अब हम यहाँ पे इसे उल्टा उल्टा बुन देंगे। चार पांच फंदे में हमने फंसा दिया, अब हमारा निकलेगा नहीं, हम इस तरह से नॉर्मल बुनते हुए चले आएंगे। यहाँ पे हमें दो दो सिलाई एक एक कलर से बुननी है। स्टार्टिंग में सिर्फ एक सिलाई बुनेंगे, उसके बाद हम दो दो सिलाई बुनेंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में हम जो फंदे डालते हैं उसे भी हम एक सिलाई मान ही लेते हैं, इसलिए वो ज़्यादा चौड़ा हो जाएगा अगर आप स्टार्टिंग वाली सिलाई भी अपनी दो बुन लेंगे। जैसे कि मैंने ग्रीन कलर से सिर्फ एक सिलाई बुनी है, अब येलो कलर लगाया है तो इसे मैं दो सिलाइयाँ बुनूंगी। देखिए पहली सिलाई बुन दी है, अब इसके बाद यहाँ पे हम दूसरी सिलाई बुन लेंगे। और इसी तरह से अब हम येलो से दो सिलाई बुनने के बाद यहाँ पे अपना ब्लू कलर लगा लेंगे, उससे दो सिलाई बुनेंगे। फिर हम रेड कलर लगा के रेड कलर से सिर्फ एक सिलाई बुनेंगे और दूसरी सिलाई में रेड कलर से ही घटा देंगे, तो हमारा एकदम बराबर सा आ जाएगा। तो चलिए मैं बुन लेती हूँ। अभी मैं सभी साइज में आपको बता दूंगी कितने फंदे डालने हैं और कितना कितना आपको बुनना है। चलिए इसे बुन के घटा लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए चोली के लिए हमने यहाँ पे बीस फंदे डाल के दो पीस बुन लिए हैं। यहाँ पे हमने टोटल आठ सलाइयाँ बुनी हैं, एक सिलाई ग्रीन कलर से, दो येलो से, दो ब्लू से और एक रेड से। तो देखिए दो दो चार, एक छः और एक, सॉरी देखिए दो दो चार, दो छः, हमने छः सिलाइयाँ बुनी हैं। एक सिलाई में इधर हमने फंदा डाल लिया और एक में हमने घटा लिया है। तो टोटल आठ से हमारी चार धारियाँ आ गई हैं। इसी तरह से आपको भी करना है सभी साइज़ में। अब चलिए पहले मैं आपको फंदे बताती हूँ कि कितने कितने आप डाल लीजिए। तो मैंने यहाँ पे बीस फंदे डाले हैं दो नंबर के लिए। देखिए ज़ीरो साइज़ में आप पंद्रह फंदे डाल दीजिए, एक नंबर में अट्ठारह, दो नंबर में बीस, तीन नंबर में बाईस, चार नंबर में चौबीस, पाँच नंबर में छब्बीस, छः नंबर में चालीस, सात नंबर में चौवालीस, आठ नंबर में अड़तालीस, नौ नंबर में बावन और दस नंबर में छप्पन फंदे डाल लीजिए। यहाँ पे हमारी चार धारियाँ उभरी हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पे आठ सिलाइयाँ लिखी हैं। हमने बुनी है छह सिलाइयाँ ही, एक सिलाई में हमारा घट गया और एक सिलाई में हमारा फंदा पड़ा है। इसी तरह से आपको सभी साइज़ में कर लेना है। ज़ीरो साइज़ में हमारी चार रहेगी, मीन्स दो धारियाँ उभरेंगी। एक नंबर में हमारी छः रहेगी, तीन धारियाँ उभरेंगी, दो में आठ, तीन नंबर में दस, चार नंबर में बारह, पाँच नंबर में चौदह, छः नंबर में सोलह, सात नंबर में बीस, आठ नंबर में चौबीस, नौ नंबर में अट्ठाईस और दस नंबर में बत्तीस। इस तरह से करके हमारी जो चोली है वो रेडी हो जाएगी। अब चलिए मैं आपको कैप के लिए बताती हूँ। कैप के लिए तो हमें इतने ही फंदे डालने हैं जितना हमने अपनी इस पट्टी में डाला हुआ था। मैंने सोलह फंदा डाला है, देखिए। तो इतना इतना आप डाल दीजिए, मैंने बताया ही है कितना कितना किस साइज़ में। तो और इसमें हमने दो सिलाई एक्स्ट्रा बुनी हुई है। ये देखिए, ये एक धारी आई, दूसरी और तीसरी, दो दो सिलाई से हमारी धारियाँ आ गई। ये हमारी छः सिलाई हो गई, एक यहाँ सात और एक आठ। एक सिलाई में हमारा फंदा घट गया और एक में इधर से सिलाई में फंदा पड़ गया, टोटल दस। तो ज़ीरो साइज़ में आपको छः रहेगा, एक में आठ, दो नंबर में दस, तीन नंबर में बारह, चार नंबर में चौदह, पाँच नंबर में सोलह, छः नंबर में अट्ठारह, सात नंबर में बाईस, आठ नंबर में चौबीस, नौ नंबर में अट्ठाईस और दस नंबर में बत्तीस। तो इस तरह से ये हमारा हो गया है। अब चलिए हम इन सभी को रेडी करते हैं, बट रेडी करने से पहले आपको डोरी बनाना बता देती हूँ। हमें देखिए इस तरह से यहाँ पे एक नॉट लगानी है। बिना हुक की हेल्प से ही आप इजीली हाथ से ही बना सकते हैं, कोई क्रोशिया हुक आपको यूज नहीं करनी पड़ेगी। ये देखें, ये हमने इसे ऐसे फैलाया, इसमें ऐसे दोनों उंगली डालेंगे, यहाँ से ऊन को निकाल के खींच देना है। अब ये हमारी प्रॉपर नॉट आ गई है। अब यहाँ पे हम अपना इसे बुनते चले जाएंगे हाथ से ही। देखें ये इजीली हमारा ऐसे बनता चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होती है इसे बनाने में, बहुत आसानी से ये बन जाता है। ये देखें, इसी तरह से हम यहाँ पे अपनी लंबी सी चेन बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर हम इसे स्टिच करेंगे। अब देखिए हमें अपने इन पीसेस को स्टिच करना है। सबसे पहले ये चार कोन वाला एक पीस लेंगे, कहीं से भी इसका कोई भी कोना आप इस तरह से एक मोड़िए और मोड़ने के बाद इसे हमें, ये देखिए यहाँ ऊपर से ही पकड़ेंगे, पीछे तक नहीं जाएंगे कि आगे से आपका ये ऑरेंज कलर के हम ऊन से सिल रहे हैं वो दिखने लगे। बस सिंपली इस तरह से एक बार सिल के और नॉट दे देनी है। आप एक दो बार तीन बार भी सिल सकते हैं। थोड़ा सा लंबा करके कट कर दूंगी, मेरा ये खुलेगा नहीं बिल्कुल भी। ये देखिए इस तरह से हो गया है। यहाँ से आपको ये गैप दिख रहा होगा, ये देखिए इसी में से हम डोरी डाल देंगे। ऐसे ही हमने यहाँ पे अपने सभी पीसेस को स्टिच कर दिया है। अब हम इन सभी पीसेस को आपस में ज्वाइंट करेंगे। तो देखिए कैसे ज्वाइंट करना है। ये जो दो हिस्सा मैंने सिला हुआ है यही दोनों हमें आपस में इस तरह से, ये, ये वी वाला देखिए ऊपर की साइड है और बस इसे हम स्टिच कर देंगे यहाँ पे। तो ये देखिए हमारी सुई में ऊन है ही, इसी की हेल्प से हम इसे सिल देते हैं। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको इसे सिलने में कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आप सेम कलर का धागा डाल सकते हैं क्योंकि यहाँ वाला धागा जो है वो दिखेगा। ब्लू और रेड कलर से मैं सिल ली हूँ, दोनों में से कोई भी एक कलर का धागा डालें। मेरा देखिए ऑरेंज कलर है तो चल जा रहा है थोड़ा सा रेड के साथ, फिर भी ये ज़रूर दिखेगा थोड़ा बहुत। तो अभी देखते हैं, उसके बाद आप डिसाइड कर लीजिएगा कि आप इसे किस कलर से सिलना चाहते हैं। कुछ लोग पूरा मेहनत करने के बाद सिल देते हैं, जो लोग मेरी तरह होते हैं, बहुत <laughs> काम हो जाता है गाइस। तो मुझे पसंद नहीं आता है कि मैं ऐसे ख़राब काम करूं, मैं कभी नहीं करती, बट कभी-कभी थोड़ा सा हो जाता है कि इधर उधर धागा मैं लगा लेती हूँ। पूरा इतनी मेहनत करने के बाद हम धागा गलत लगा लेंगे तो वही हमारा ख़राब हो जाता है। देखिए दिख नहीं रहा है उतना, फिर भी देखिए यहाँ से दिख रहा है थोड़ा सा। ये हमने यहाँ इसे ज्वाइंट कर लिया। अब यहाँ पे हम इसी तरह से ये येलो वाला ज्वाइंट करेंगे। इसका भी देखिए वी वाला हिस्सा हमारा ऊपर है और ऐसे ही हम ग्रीन वाला भी ज्वाइंट करेंगे। तो चलिए मैं इन सभी को ज्वाइंट कर लेती हूँ, फिर बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया है। ये एक साइड हमने इसे ज्वाइंट नहीं किया है पूरा, ये देखिए थोड़ा सा ज्वाइंट किया है जिसे हमें पहनाने में इजी रहे। अब हम इसमें अपनी डोरी डाल देंगे। मैंने यहाँ पे देखिए डोरी बना ली है, तो मैंने आपको दिखाया ही बनाना। इसे हम किसी भी चीज़ की हेल्प से आप डाल सकते हैं, आप चाहे तो ऐसे उंगली डाल के भी निकाल लेंगे, इतना मोटा है। ये देखिए हम इस तरह से यहाँ पे ऐसे निकालेंगे। ऐसे ही आपको सभी साइज में करना है, आप किसी भी साइज के लिए बना रहे हो। मैंने मेजरमेंट बहुत अच्छे से आपको समझाई है। तो इसी तरह से सिर्फ आप चार पीस बनाइए, आपकी ये ड्रेस बन के रेडी हो जाती है और बहुत खूबसूरत लगती है। अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इजीली बन के कंप्लीट हो जाएगी आपकी ड्रेस। तो देखिए हमने यहाँ पे डोरी को जो है वो निकाल लिया। अब आप डोरी को जितना टाइट बांधेंगे उतनी ही इसकी कमर जो है वो देखिए छोटी हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि कमर एकदम बड़ी सी रहेगी। तो ये हमारी ड्रेस रेडी हो गई। अब हम चोली सिल देते हैं। तो चोली का ये दोनों हिस्सा हम इस तरह से ऐसे पकड़ेंगे और इसे हम थोड़ी दूर सिल देंगे। मान लीजिए कि हमारा आधा है तो आधे से कम हमें सिल देना है इसे। तो यहाँ पे इसे देखिए, इसे भी मैं इसी कलर के धागे से सिल दे रही हूँ। आप ध्यान दीजिए इन सब चीज़ों का, छोटी-छोटी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। मैं भी जब अपने kanhaji के पहनने के लिए पोशाक बनाती हूँ तो मैं बहुत ध्यान देती हूँ।
अगर गलती से कभी मम्मी को मान लीजिए सिलने को दे दिया मैंने और सिल दिया उन्होंने तो मैं फिर से उसे खोल के सिलती हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि उनका एकदम अच्छे से परफेक्ट रहे, कुछ भी दिखे नहीं। और जब उनको कहीं आना जाना होता है तब तो ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। ये देखिए इस तरह से हो गया। और ये सभी जो ड्रेसेस बनाती हूँ मैं अपने kanhaji के लिए नहीं बनाती, मेरे कान्हा काफ़ी बड़े साइज़ के हैं, तो ये सब सेल होने के लिए kanhaji आते हैं, उन्हीं लोग के लिए मैं ये सारी ड्रेसेस बनाती हूँ जिन आप वीडियो में देखते हैं जो। ये देखें इस तरह से हमने इसे खींच दिया। मैंने तो मान लीजिए हुक की हेल्प से खींच दिया, बट अगर आपके पास हुक नहीं है तो आप इसे सुई में डाल लीजिए। इसे यहाँ पे देखिए काफ़ी लंबा धागा छूटा होता है और इसमें डाल दीजिए। तो हमारी चोली भी रेडी हो गई। अब हम कैप भी सिल देंगे। मैंने सबकी मेज़रमेंट बहुत अच्छे से आपको समझाई है। देखिए कैप भी बहुत ईजी है। इस तरह से ऐसे मोड़ना है और मोड़ने के बाद पहले हम इसे नीचे से सिलेंगे। ये ऐसे करके अब सिलते हुए हम ऊपर की साइड आएंगे। ये इस तरह से ये हमने ऊपर सिल देना है और ऊपर भी हमें नॉट लगा देनी है। नॉट लगाने के बाद ये जो इसका खुला वाला हिस्सा है उसे हम सिलेंगे। सिलाई वाली ड्रेस जो होती है वो बहुत सॉफ्ट और एकदम बहुत अच्छी लगती है, हाथ पे भी अच्छा फील होता है काफ़ी। तो आप भी सिलाई से बनाइए, बहुत सुंदर लगती है। और जो क्रोशिया हुक वाली होती है वो थोड़ी सी मोटी और हार्ड होती है ड्रेसेस, भले ही आप इसी ऊन से बुनिए या किसी भी ऊन से बुनिए, थोड़ी सी वो मोटी होती ही है और ये बहुत अच्छी फैलती है। ये देखिए इस तरह से हमारी कैप भी रेडी हो गई। चलिए अब कान्हा को पहना के दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे मैंने पोशाक जो है दो नंबर एक कान्हा को पहना दी है। बहुत अच्छे से फिट आई है और बहुत खूबसूरत लग रही है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आपको बनाना बताया है। I hope वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसे पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया। अगर आपने वीडियो स्किप कर दिया तो आप जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।